पूरी सर्दी हमने मटर के निमोने, मटर के पराठे खूब बना के खाए। उससे पहले सर्दियाँ चले जाए तो मटर की ये रेसिपी बना करके खाए, बहुत ही टेस्टी है। जिसके लिए मैंने यहाँ मटर को पीस लिया है, उसमें दो चम्मच बेसन डाला, नमक डाला, नमक डाल के अच्छे से हाथ से मैश कर लिया। फिर यहाँ पे छोटे छोटे उसके बॉल्स बना के तैयार कर लेंगे और बॉल्स को डीप फ्राई करेंगे। थोड़ा सा तेल डाल करके, मैंने तेल पहले ही गर्म कर लिया था, उसको अच्छे से डीप फ्राई कर लेंगे कुरकुरा होने तक, जिससे टेस्टी भी लगे और अच्छा भी लगे खाने में भी, स्वाद भी बढ़िया आएगा। एक बार आप इस रेसिपी को बना करके ज़रूर ट्राई करिएगा और मेक श्योर अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक Subscribe शेयर ज़रूर करिएगा। यहाँ पे मेरे सारे बॉल्स तैयार हो चुके हैं। अब ग्रेवी के लिए यहाँ पे मैंने दो टमाटर, दो प्याज और दो हरी मिर्च ली है, उसको अच्छे से इस तरीके से ब्लेंडर में डाल के पेस्ट बना लेंगे।
यहाँ पे बढ़िया पेस्ट तैयार हो चुका है। अब लेंगे कढ़ाई, उसमें डालेंगे तेल, फिर डालेंगे जीरा, जीरा चटक जाए तो उसके बाद थोड़ा सा डाल देंगे तेज पत्ता। उसके बाद तेल में ही मैंने यहाँ पे पहले से रिकॉर्डिंग नहीं हो पाया है, सॉरी उसके लिए। अब हल्दी और लाल मिर्च पाउडर को डाल के पहले थोड़ा सा भून लिया, फिर उसके बाद जो हमने पेस्ट बनाया तो वो डाल के भून लिया। फिर उसके बाद डाले बेसिक मसाले, जैसे हो गया धनिया पाउडर, गरम मसाला, जीरा पाउडर डाल के अच्छे से धीमे आँच पे पका लेंगे उसको। थोड़ा देर पकने के बाद हमने स्वाद के अनुसार डाल दिया नमक और जो जार में हमारा पेस्ट बचा हुआ था उसमें थोड़ा सा पानी डाल के उसको अच्छे से भून लेंगे। मसाला भुन जाए तभी टेस्ट अच्छा आएगा, नहीं तो नहीं आएगा। यहाँ पे बढ़िया तेल सेपरेट हो चुका है, इसका मतलब हमारा मसाला भुन चुका है अच्छे से। अब इसमें थोड़ा सा डालेंगे मावा अच्छे से, फिर थोड़ा सा डाल देंगे मावा अब घुल जाए, उसी के साथ ही हम डाल देंगे कसूरी मेथी। इससे दो, इन दोनों चीज़ों से टेस्ट इसका और ज़्यादा निखर के आएगा। अब उसको अच्छे से डाल के मिक्स कर लेंगे। फिर स्वाद के अनुसार अपनी ग्रेवी के हिसाब से इसमें पानी ऐड कर देंगे। मेक श्योर पानी थोड़ा गर्म रहे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, आपकी ग्रेवी अच्छे से तैयार हो जाएगी, जल्दी ही तैयार हो जाएगी। जो यहाँ पे सब्जी जो दस मिनट बनेगी वो पाँच मिनट बन के तैयार हो जाएगी गर्म पानी डालने से। यहाँ पे बढ़िया बॉयल आ चुका है, देखिए ग्रेवी भी अच्छी दिख रही है। अब इसमें जो हमने फ्राई किए थे अपने कोफ्ते मटर के, उसको इसमें डाल करके अच्छे से दो मिनट, ज़्यादा नहीं, दो मिनट पकाएंगे, जिससे सारे कोफ्ते उसके अंदर के रस सोख ले अपने में। और उसमें थोड़ा सा डाल देंगे धनिया पत्ता गार्निशिंग के लिए। फिर उसको चलिए हमारा बढ़िया सा मटर का रेसिपी तैयार हो चुका है। इससे पहले सर्दियाँ ख़त्म हो जाए तो ये रेसिपी आप ज़रूर बना करके ट्राई करिएगा, नहीं तो बहुत पछताएंगे कि मैंने ये रेसिपी ट्राई क्यों नहीं करी। ये देखिए कितना मस्त लाजवाब दिख रहा है। आप इसमें धनिया पत्ता ऊपर से डाल देंगे। अब बढ़िया, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर Subscribe करना ना भूले। बाय।